जय गनेशाय नमा, जय मा सरस्वति, जय मा दुर्गे, जय मा बंगला मुखिए मोशन पार्ट एट, ठीक है? मोशन पार्ट एट में हम लोग करेंगे भेलसिती टाइम ग्राफ, ठीक? सेबन में क्या परहे थे? डिस्प्लेस्मेंट टाइम ग्राफ तब डिस्प्लेस्मेंट टाइम ग्राफ क्यों परहे थे? उससे हमको क्या निकला था? वेलोसिती निकला था, निकला था ना? अब हमको परना है वेलोसिती टाइम ग्राफ, ठीक है? तब velocity और time से क्या निकल सकता है, velocity और time से क्या निकलेगा, displacement निकलेगा, और क्या निकलेगा, acceleration निकलेगा, क्योंकि velocity और time को multiply किजिएगा, तो क्या आएगा, displacement आएगा, ठीक है, और change in velocity per unit time को क्या बोलते हैं, acceleration बोलते हैं, नहीं, तो velocity time ग्राफ से हमको दो चीज मिलेगा, क्या-क्या, एक displacement और दूसरा acceleration, चिक है, किस से क्या मिलेगा, वो पता चले, तब न उसके बारे में मेहनत किया जाए, क्या, यही न सोच रहा है, आज कल कर दो, क्या-क्या फैदा मिलेगा, क्या-क्या फैदा मिलेगा, velocity time ग्राफ से, displacement निकलेगा, और acceleration निकलेगा, चिक, इसमें भी, जैसे उसमें 2-3 case हुआ था, इसमें भी 3-4 case हो जाएगा, velocity, आप समझ रहे हैं, uniform velocity, non uniform velocity, इबाब तो समझ रहे हैं, constant velocity, सब आएगा, variable velocity, क्या, कोई चीज नहीं, uniform और non uniform, मान लिए, कि आप cycle चला रहे हैं, आपका speed है, 50 meter per second, 50 meter per second, मतलब क्या, कि एक second में 50 meter आप जाते हैं, यह नहीं बाब, velocity, ठीक, दूसरा second में देखते हैं, तो फिर भी आप उसी velocity से जा रहे हैं, 50 meter per second के ही velocity से जा रहे हैं, तीसरा second में भी 50 meter per second के ही रफ्तार से जा रहे हैं, इसी प्रकार से, चौथा, पच्छा, सब में आपका velocity क्या है, 50 meter per second, ठीक, इसको जो यह velocity जो है, time तो बढ़ते गया, अब velocity सेम का, सेम रह गया, यानि कुन velocity का लाएगा, uniform velocity, ठीक है, चलिए, अब हम आ जाते हैं, लिखने वला कुछ काम पर, graph पर, चलिए, क्या है मेरा, velocity time graph, है, velocity time graph में, इससे हमको क्या मिलेगा, बता दिये हैं, from velocity time graph, we can determine, पहला, the displacement of the body in certain time interval, और acceleration of the body, इस दो चीज़ हमको निकलेगा, velocity time graph से, ठीक है, अब यहान हम एक table ले लिए, ठीक है, दो कालम में, पहला में है, velocity किस में, meter per second में, और time किस में, second में, ठीक, time बढ़ता गया, 0, 1, 2, 3, 4, 5, अब velocity, जर्स का तस है, 10, 10, 10, 10, 10, सब में 10, यहनि, velocity 10 meter per second, और time बढ़ता चला गया, 0, 1, 2, 3, 4, 5, अब आज लिए, इसका हमको graph खिचना होगा, इसका पहले हमको graph खिचना होगा, चलिए graph, यह हो गया कौन, x-axis, यह क्या हो गया, y-axis, यह क्या हो गया, origin, x-axis पर आपको क्या लेना है, time लेना है, x-axis पर हम time ले लिए, time किस में है, second में, अब y-axis पर क्या है, velocity है, velocity है, किस में, meter पर second, time, 1, 2, 3, 4, 5, velocity, 10, मान लिजए, यहाँ पर हम ले ले लेते हैं, कितना, 2, 4, 6, 8, 10, ठीक है, अब आजाईए, time है, 0 second, velocity कितना है, 10, यहनि कहां पर आगया, आपका, ठीक, time है 1, velocity है 10, time 1, अब velocity 10, कहां आगया, 2 में भी कहां आगया, 3 में भी कहां आगया, 4, 5, इस प्रकार से आपका यह velocity time graph हुआ, ठीक है, इसको हम मिला दिए, ठीक, ठीक, ग्राफ तो बन गया, अब हम आपको कहां रहें, ठीक, इससे आपको फायदा क्या, velocity time graph बनाने से क्या फायदा, दो चीज आपका निकलेगा, क्या-क्या, एक displacement और दूसरा क्या, acceleration, निकलेगा, तो पहले displacement में आईए, तो देखिए, यह आपका x-axis है, नहीं, ग्राफ इसके उपर है, ठीक, तो वह जो आप displacement निकालिएगा, यह acceleration निकालिएगा, वह positive होगा, ठीक, और जब इसके नीचे होगा, तो वह क्या होगा, निगेटिव होगा, एक बाद, वैसे भी, एक चीज और देख लीजिए, यह बताये भी हुए हैं, कितना बाद, लेकिन यह आपका क्या है, फर्स्ट क्वार्डेंट, यह क्या है, सेकेंड क्वार्डेंट, यह क्या है, थर्ड क्वार्डेंट, और यह क्या है, फोर्थ क्वार्डेंट, क्वार्डेंट बाने चौथाई, यह जो दिमान लेते हैं, यह पूरा सर्कल हो गया, सब एक चौधाय है ना यह हुआ मेरा फास्ट क्वाडरेंट आप कहिएगा वह ही फास्ट क्वाडरेंट है और इसाथ यानि क्या आप धकर खोल रहें कोई डबाव वखा का CCC का धकर क्फोल रहें नहीं नाच रहा इसे इसको बोलते हम लोग क्या एंटी-Clockwise, इसको क्या बोलते हैं? एंटी-Clockwise, एंटी-Clockwise, अजरी ऐसे चलेगा घर ही ऐसे इने चलता हम लोगा, इसको क्या बोलते हैं? Clockwise, इसको बोलते हैं Clockwise, अच्छा हम क्यों बता रहे थे इसको सोच देखे, यह आपका x-axis है, y-axis है, यह ओर इजीन है, बताए मैंने यहां से यहां, इधर जब जाएगा तो positive और इधर जब जाएगा तो क्या पूजितिव पूजितिव, और इ जो है, इपार्ट क्या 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 आएगा? पूझीतिव और नीगेटिव वैलो सिटी कि समय आता है नीगेटिव में टाइम ते नीगेटिव हे मैं नहीं बहुलकूतिए कीस में नीगेटिव में अब आधान होता है है आले लुर्ट लों तुधर पर है थीक हैεί heart यहां से हमको कहा जा। रहा है कि आप 10 मीटर गेट के तरफ जाएं, ठीक, हम क्या किए, 10 मीटर रूम के तरफ चलेगा, क्या होगा, नीगेटिव दिस्पलस्मेंट, ने स्पूस्पलस्मेंट, बात स्मझ गे, positive displacement और negative displacement अब दूसरा point है आपका acceleration, acceleration किस पर depend करता है, slope पर, नहीं, acceleration किस पर depend करेगा, slope पर, जैसे यह आपका x-axis है, ठीक है, इसके साथ, यह जितना angle बनाएगा, वही न मेरा slope हुगा, इस जितना angle बनाएगा, वही ने slope होगा, अब जया दी मान लीजे इसके parallel है, इस axis के parallel कोई line है, यहाँ हो चाहिए, यहाँ हो चाहिए, यहाँ हो चाहिए, यहाँ हो, इसके बीच में tangle नहीं बना, नहीं, इसलिए acceleration यहाँ क्या हो जागा, 0, आप वह से भी मिला लीजिए, acceleration के deflation आपके पास क्या है, change in velocity, velocity में changing, यहाँ तो velocity में change हो ही नहीं रहा रहा है, acceleration कहां से हो, acceleration क्या हो जागा, 0, ठीक, चलिए, acceleration जीरो हो गया, अब आईए, displacement, अब यहाँ एक चीज़ देखिए, क्या लिखे है, velocity, time graph, क्या बना, इस ट्रेट लाइन हुआ, किसके, parallel to time axis, time axis ही है, इसके parallel ही हो गया, अब आप इसमें question, there are displacement in 2 seconds, 2 seconds में कितना displacement हुआ, 2 seconds में कितना displacement हुआ, graph हम लोग क्यों पढ़े थे, velocity time graph क्यों पढ़े, क्योंकि इससे हमको क्या निकलेगा, displacement और acceleration, अब आपको कहा रहा है कि इससे displacement निकालो, कितना second में, 2 seconds में, खीक भाई, तो यहाँ है, मिला दिये इसको, मैं आदी, हो गया, आप कहिएगा, इससे कैसे निकलेगा displacement में, तिक, अब देखो, यह जितना area cover करेगा, यह जितना area cover करेगा, वही मेरा क्या होगा, displacement, तिक, अच्छ, इस area इतना हुआ, इसको हम अलग से बना लेते हैं, यह जो figure लिए हैं न, इस figure को हम कहाँ बना दे, नीचे बनाने से कम चलेगा, देखो यही पर, इसी figure को मान लो, हम यहाँ बना देते हैं, हो गया, कट रहा है क्या, नाम के लिए हम लग देते हैं इसको A, इसको लग देते हैं B, इसको लग देते हैं C, यहाँ O था, ठीक, यहाँ से यहाँ क्या है मेरा, 2 seconds, और यहाँ से यहाँ कितना है, कहा तक है, 10, यानि 10 meter per second, इसका area निकलना है, यह geometrical figure है, किस shape का है, rectangle का है, area of rectangle क्या होगा, length into breadth, इन होगा, यानि length हो गया आपका AO, और breadth हो गया क्या, OC, AO कितना, 10 meter per second, और OC कितना, 2 second, SS कट गया, कितना बच गया, 20 meter, यही आपका होगा, क्या, displacement, अब समझ गया, आप तो कोई दिकर नहीं, 20 meter, इसी प्रकार से, जैसे यहां दिया है, displacement in 2 second, निकल गया, अब आपका होगा रहा है, सिखने के लिए, displacement in 4 second, displacement, कितना second में, 4 second, ठीक, तो 4 second में जो displacement होगा, इससे इसको मिला देगी, और यह जो पूरा area होगा, वही ने मेरा displacement होगा, समझ यह बात होगा, यह जो पूरा area होगा, वही मेरा क्या होगा, displacement, ऐसे ही, उभी डियाग्राम है, ठीक, यह भी क्या होगा, rectangle होगा, rectangle होगा, length into breath, तो length कितना, 10 meter per second, वही ने दिया है, और breath में कहां तक गया हम लोग ताइम में, फोर्त, तो 10 फोर्जा, 40 meter, क्या होगा, 40 meter, उसे इप्रकार से, दूसरा, यह displacement in 5 second, यहां तक कर देगे, सब को मिला दे, और इसका area निकाल दो, तो rectangular shape होगा, तो यही 10 into 5, यही कितना, 50 meter, अब यहां आराम से लिख सकते हैं आप, अब clear, अब इसके बाद है, acceleration, acceleration पहले ही बता दिया है, देखो अब, इस line के parallel E line है, एंगल कब बनेगा, ध्यान ले, जैसे, यह एक line हुआ मानले, x-axis, ठीक है, एंगल बनाने, बनी कैए, slope हुआ, तब नए acceleration निकलेगा, slope हुआ, तब नए acceleration निकलेगा, slope हुआ, तब ने acceleration निकलेगा, लेकिन इसी line के parallel, दुसरा line है, यह parallel है, आपस में कहीं मिलने वाला है, नहीं, इसलिए acceleration क्या हो जाएगा, जीरो ठीक एक काम के लिए अब हम आजाते हैं चलिए दूसरा क्वांट है मेरा इफ दबड़ी इजिन मोशन उसमें भी दो केस यूनिफॉर्म एसलेरेशन और दूसरा यूनिफॉर्म इजिन मोशन विथ यूनिफॉर्म एसलेरेशन इफ अबड़ी इजिन मोशन विथ यूनिफॉर्म एसलेरेशन थीक है आप यहां भी उसको लिख सकते हैं हम अलग-अलग कर दी हैं वहां तो क्या होगा जैसे टाइम हम ले लिए एक टेबल मेरे पास जीरो वन टू थी फोर फाइब सिक्स वेलोसिटी जीरो है टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिप्टी इस प्रिकार से बढ़ता चला गया ठीक सबसे पहला काम क्या करना है आमको ग्राफ खिचना है ठीक है तो हम ग्राफ कहां खिचें यहीं पर ले लेते हैं ग्राफ जो ओड़्य पक्राफ कहा अरो से पुश्थास्ताइबintellyk करना क्या hyvin तो हम टू थायैंघक करना टाइम हैं वन, टू, टू, टू ट्री, फोर, लॉफ, फ़ाइब सिक्स पार डिक दित बहते हैं टैनटी, थोर्टी, फोर्टी, फुटी, सिक्सेश्टी 10, 20, 30, 40, 50, और 60, हो गया, ग्राप कीचिये, 0, 0, ठीक है, 1 पर कितना, 10, एनी पॉइंट हो गया, 2 पर कितना, 20, एनी पॉइंट हो गया, 3 पर कितना, 30, 40, 50, 60, यह न हुआ आपका लाइन, है, इसको मिला हिए, इससे अपको क्या निकालना था, भैलोसीटी एन्ट टाइमा क्या, डिस्टेंस करके भी निकालना था, या। कितना लगा six seconds इसमें यह कितना distance cover कि इसमें आपको दो point दे दिये हैं कि distance traveled by the body in three seconds और in six seconds दो part में इसको बाट दिये यह आपके लिए दो question हो गया तो three कहां है यहां पर पहले इसी को ले लिजिए कि तीन second में कितना distance cover किया क्या बोले हुए है कि जो geometrical figure बनेगा उसी का ने area निकलेगा वही ने मेरा distance होगा क्या यहां geometrical figure यह बन गया इसको हम क्या करें अलग से figure यहां बना देते है यह figure नहीं बन गया आपका इसका area इसका area यह आपका कितना हो गया 30 इसको हम लिख दिया है आपर 30 meter per second और यह कितना हट्टा है कितना तो गया 3 तक 3 second इसी का ना आपको area निकलना है कि क्या हो गया triangle नहीं हो गया आप निकाल दीजे area of triangle बस जो जोगेमेट्रिका फर्मूला है area of triangle क्या है 1 by 2 into base into height and 3 second into 30 meter per second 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 के रहाए 2 से कटा 15 15 3 जा 45 meter ठीक है देखे दिया कितना हो जाएगा 45 meter ठीक को जीकत नहीं velocity और क्या time एक दूसरा क्या आपके पास in 6 seconds अब देखो गोड़ से 6 यहां नहीं है इससे इसको मिला दिये मिला दिये यह नहीं हुआ area की triangle बना इसका area निकाल लेगा इसका area निकाल देखे कहा निकाल है हम यह इपर निकाल देखे यह निकाल दो यह क्या हो गया मेरा base अही क्या हो गया height तो कितना होगा 1 by 2 यह लिख दो 1 by 2 अब बेस कितना 6 अब हैट कितना 60 हो गया 2 3 यह यह कितना 150 meter जो इसका area होगा आप कहेगा area meter square उना ही डिस्टेंस निकालना है इसका जितना area होगा ठीक unit तर लिखे meter per second by second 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 cut कितना बचा है meter ठीक अब आजब लगता इसमें दो ही point होगा 2 point बचा रहेगा तर फिर दूसरा में जाएगा acceleration of the body दूसरा क्या है? acceleration का मतलब किया? इस point को मान लेते हम P ठीक है? इस point को मान लेते है P अब इसको मान लेजए यहां सहथ आए चारँ आने दिजए उससे क्या इसका slope, acceleration of the body इसका मतलब हो गया? slope of O P O P का slope इसका slope किसपर depend करेगा? जा भी धियान दिया है स्पर बता है पहले भी इसका स्लोप किस पर करेगा या था इस पर या ने था इस पर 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 पेंडिकुलर पर या बेस पर यह नहीं, तो स्लोप ओपी प्लोप और कितना इसको माल लेटे हैं PM, PM by MO क्या हो जागा, PM by MO, तो PM कितना 50, 60, 60 मेटर पर सेकेंड, और MO कितना 6 नहीं यह 10 meter per second square हो गया 10 meter per second square निकल के acceleration अब आजये तायम करता दूसरा केस है uniform retardation the velocity diagram will be a straight line inclined to the time axis with negative slope चलो जल्दी बनाओ के बाल हम खीज रहते हैं नीचे क्या जया जयादा कितना है 40 यह हो गया 40 meter per second 0 1 2 3 4 ठीका है इसमें क्या देख रहे हैं 40 से कहां पर आ रहा है 0 पर velocity 40 था velocity क्या हो गया 0 यह क्या हो गया retardation क्या कह लगाई retardation graph बनाने को दिकत नहीं अच्छा अब कहिएगा कि इसमें कितना displacement हुआ कितना distance हुआ और कितना acceleration हुआ ठीक तो मान लोग इसको मान लेते हैं p इसको मान लेते हैं m वही सेम चीज़ लेकिन minus slope of क्या mp यह हो गया आपका acceleration जैसों कहीं retardation निकलेगा इसमें कैसे निकलेगा माइनस slope of mp इसका सुलोप आप आराम से निकल सकते हैं कैसे इतना अब इतना नहीं perpendicular by base खाली पीछे send क्या लगाना माइनस का यह कितना है 40 यह कितना है 10 यानि माइनस 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वार अब समझ गये माइनस 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वार और जहां तक आपको कहेगा distance निकालने के लिए distance में कोई अंतर नहीं है जैसे उसको निकाले थे वैसे ही इसको निकालेंगे इसका distance माने क्या इसका area यह क्या length into blade 40 into कितना हो गया 160 meter ठीक, टाइम खादम जाएड